हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हो आप? I hope आप सब अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो आज की व्लॉगिंग जो है मैं स्टार्ट कर रही हूँ, सुबह के बज रहे हैं छः। तो मैं यहाँ पे जो है मैंने मुंह हाथ धो लिया है। तो मैं मुंह हाथ धोते ही सबसे पहले आ गई हूँ किचन में। मैंने यहाँ पे जो है मूंग की दाल को ना रात को ही भिगा दिया था, तो वो अच्छे से भीग चुकी है मूंग की दाल। और मैंने ना उसको अच्छे से छान दिया है, उसमें से जो भी पानी था सारा एक्स्ट्रा मतलब उसको अच्छे से निकाल दिया पानी को। तो मैंने यहाँ पे लिया है एक कपड़ा। अब मैं इसको कपड़े में ना अच्छे से मैंने इसको अच्छे से पोंछ दी है दाल को, और मैं इसको ना ढक दूंगी। और इसमें जब स्प्राउट मतलब कि अंकुर आ जाएंगे ना तब तक का वेट करेंगे, फिर इसका स्प्राउट बना के तब इसको खाएंगे। चलिए अब मैं यहाँ पे बच्चे के लिए दूध गर्म कर रही हूँ, क्योंकि वो भी जो है वो उठ चुका है और वो आज मेरे साथ ही जल्दी उठ गया था। तो मैंने उसके लिए फटाफट से यहाँ पे दूध गर्म किया, क्योंकि उसको उठते ही सबसे पहले दूध चाहिए होता है। तो यहाँ पे जो दूध है ना वो हल्का सा मुझसे ना थोड़ा ज़्यादा ही गर्म हो गया था, फिर मैंने उसको ठंडा किया और उसमें ना हल्की सी चीनी डाली है। और यहाँ पे मॉर्निंग की जो मेरी चाय है वो अभी नहीं नहीं पी है मैंने, क्योंकि हस्बैंड जो है वो अभी सो रखे हैं। तो मैंने सोचा कि जब तक ना मैं यहाँ पे कुछ काम का, अपना काम जो है वो निपटा लेती हूँ, क्योंकि मेरा यहाँ पे जो है मैंने कल ना दाल और मसाले मंगवाए थे और तो मैंने सोचा कि उनको डब्बों में डाल देती हूँ, फिर वो ऐसे ही पड़े रहते हैं। तो फिर मैंने कहा इसको ये काम भी फटाफट से कर लेती हूँ। और यहाँ पे मैंने मेरे पास ना डब्बे भी जो थे वो कम पड़ रखे थे, तो मैंने यहाँ पे जो डब्बे हैं ना ये छोटे छोटे से डब्बे ये भी मंगवा लिए, मुझे बहुत अच्छे लगे। तो मैंने यहाँ पे सारे डब्बे जो है ना सारे डब्बों में मसाले वगैरह डाल दिए हैं। या मैंने सारी दालें जो हैं वो डब्बे में तो डाल दी हैं। तो यहाँ जो है हस्बैंड जो है वो उठ चुके हैं। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले पानी गर्म किया। पानी गर्म करने के बाद यहाँ मैं बना रही हूँ चाय। तब तक मैं पानी पीऊँगी तब तक चाय बनती रहेगी, फिर उसके बाद चाय पियेंगे। और यहाँ पे जो है मॉर्निंग की चाय हो चुकी है, तो मैं आ गई हूँ अपने अंदर बेडरूम में। और यहाँ पे जो है मैं अब बेडशीट वगैरह ठीक करूँगी। तो मैंने यहाँ पे जो भी जो ब्लैंकेट वगैरह है सबको फोल्ड कर फोल्ड कर रही हूँ। और यहाँ पे और आज मैं ये सोच रही हूँ कि ये ब्लैंकेट वगैरह को धो देती हूँ अगर मौसम ठीक रहा तो। और यहाँ पे नीचे कपड़े सारे बच्चे ने जो है कपड़े फैला दिए हैं, क्योंकि सारे कपड़े जो हैं ये धोने वाले हैं, मैंने इकट्ठे करके रख रखे थे कल, क्योंकि कल मैंने जो है कपड़े नहीं धोए थे, तो मैंने इनको इकट्ठे करके जो है एक जगह रख रखा था, तो उसने पूरे कमरे में फैला दिए हैं। और अब ये जो है अंदर जो बेडरूम वाला पंखा है ना ये भी बहुत गंदा हो रहा है, इस ये बहुत जल्दी गंदा हो जाता है, क्योंकि चार यहाँ पे खिड़कियाँ हैं ना यहाँ खुली रहती हैं, तो उसकी वजह से ये बहुत जल्दी गंदा हो जाता है। तो पहले मैंने पंखे को जो है सूखे कपड़े से साफ़ किया है, क्योंकि अगर मैं गीले कपड़े से साफ़ करती तो मिट्टी जो है वो उसी में ही चिपक जाती, इसलिए पहले मैंने सूखे कपड़े से इसको अच्छे से पोंछ दिया है। उसके बाद जो है मैं इसको गीले कपड़े से जो पोंछूँगी।
तो चलिए अब मैं आ गई हूँ बरामदे में और यहाँ पे जो है कपड़े जो हैं बहुत सारे इकट्ठे हो रखे हैं। इस मैंने इनको एक जगह रखा था लेकिन इसने पूरे घर में फैला दिए हैं। अब मैंने इकट्ठे करके उनको बालकनी में रख दिया है वहाँ पे, क्योंकि मेरे को उनको धोने हैं तो मैं अभी थोड़ी देर में उनको डुबा दूँगी। तो मैं यहाँ पे जो है अब लगा रही हूँ सुबह की झाड़ू। तो यहाँ पे जो है मैंने दालें डब्बे में डाली थी तो उसका जो है पॉलीथीन वगैरह हो बहुत ज़्यादा इकट्ठे हो गए हैं। तो मैं, मैंने सोचा कि फटाफट से झाड़ू लगा देती हूँ, वरना ये ना यहाँ पे क्या करेगा, पूरे घर में पॉलीथीन वगैरह है ना पूरे घर में फैला देगा। तो मैंने सोचा कि इससे पहले ये फैलाए, पहले मैं, मैंने इनको इकट्ठा करके झाड़ू लगा के इनको डस्टबिन में डाल दूँगी। तो चलिए अब मैं आ गई हूँ बालकनी में यहाँ पे कपड़े डुबाने के लिए, क्योंकि मैंने कपड़े जो हैं बालकनी में रख दिए थे। अब मैं यहाँ पे जो है मैंने मैंने सोचा कि तब तक कपड़े डुबा देती हूँ, क्योंकि अभी तो मेरे को कपड़े अभी नहीं धोऊंगी, क्योंकि अभी पहले मैं अंदर का सारा काम करूँगी। तब तक मैं कपड़े जो है यहाँ पे मैं इनको तब तक कपड़े यहाँ पे जो है अच्छे से जो है भीग जाएंगे। और मौसम जो है सुबह ही, अभी सुबह के ना सात बज रहे हैं और इतनी तेज़ धूप हो रही है अभी। अभी तो मौसम अच्छा हो रहा है, बाकी देखते हैं। मैंने सोचा कि ना देखती हूँ थोड़ी देर और रुकती हूँ और फिर उसके बाद जो है ब्लैंकेट वगैरह भी जो है वो भी डुबा दूँगी अगर ऐसा ही मौसम रहा तो, क्योंकि अगर मौसम अच्छा रहेगा तो ब्लैंकेट जो है मैं छत पे ही सुखाऊंगी, क्योंकि वहाँ पे जल्दी सूख जाते हैं, यहाँ बरामदे में तो नहीं सूखते। तो यहाँ पे जो है बालकनी की जो है बालकनी में भी बहुत सारे जाले लगे हुए थे, तो यहाँ पे मैंने ये आज मैं यही वाली बालकनी साफ़ करूँगी, वो वाली बालकनी जो है दूसरी वाली वो उसको मैं कल साफ़ करूँगी। तो यहाँ पे बालकनी में मैंने मैंने सोचा कि यहाँ पे भी बहुत सारे जाले होते हैं तो यहाँ के भी जाले निकाल देती हूँ। तो चलिए अब थोड़े सा जो है बच्चे के साथ थोड़ी मस्ती करी जाए, क्योंकि उसको जो है थोड़ा अच्छा लगता है ऐसे गोल गोल घूमना। तो मैंने उसको बोला कि ना गोल गोल घूमने से ना थोड़ा चक्कर से आ रहे हैं, तो आप अपना खेल लो, तो फिर उसके बाद मेरा काम हो जाएगा तो तब खेलेंगे। तो यहाँ पे जो है वो तो मैं अब आ गई हूँ अपने बेडरूम में और यहाँ पे जो है मैंने आज दूसरी बेडशीट बिछाई है, क्योंकि वो वाली बेडशीट जो है मैंने धोने के लिए रख दी है, क्योंकि मैंने पंखा साफ़ किया था तो, और वैसे भी मुझे वो धोनी भी थी, तो बहुत दिन हो गए थे उसको मैंने धोई नहीं थी। तो यहाँ पे मैंने आज दूसरी बेडशीट बिछाई है और बच्चे को इतनी पसंद आ गई है कि वो ना उसके ना तकिए के जो कवर है ना वो उसको छोड़ ही नहीं रहा है। उसमें कह रहा है कि इसमें कैमल है, तो मैंने कहा तब तक आप ना इसके साथ खेल लो। तब तक मैं यहाँ पे मैंने सोचा बेडशीट बिछा दूँगी, उसको भी, वो भी यहाँ पे कैमल को देखता रहेगा, थोड़ी देर इसके साथ खेलता रहेगा।
तो चलिए अब यहाँ पे मैं कर लेती हूँ घर की सफाई। मैंने यहाँ पे झाड़ू जो है वो लगा ली थी, अब मैं लगा रही हूँ पोछा। तो यहाँ पे बच्चा जो है तकिए के कवर के साथ खेल रहा है, तो तब तक मैंने फटाफट से जो है पोछा लगा लिया है। और मौसम जो है आज बहुत अच्छा हो रहा है, सुबह ही इतनी तेज़ धूप हो रही है, तो मैंने ब्लैंकेट जो है वो भी डुबा दी है, क्योंकि मैंने सोचा आज ब्लैंकेट जो है वो भी धो लेती हूँ, क्योंकि आज सबकी छुट्टी भी है। तो मैंने कहा कि वरना वैसे तो टाइम नहीं लग पाता, क्योंकि कप जो होते हैं ना कपड़े, फिर उसमें टाइम लग जाता, फिर मुझे बच्चे को लेने जाना पड़ता है स्कूल के लिए, तो इस वजह से। तो आज तो इसकी छुट्टी थी, तो मैंने सोचा फटाफट से ब्लैंकेट वगैरह जो है तब तक मैं कपड़े धो लूँगी, तब तक ब्लैंकेट को भी मैंने डुबा के रख दिया, क्योंकि आज कपड़े जो हैं वो बहुत ज़्यादा है, क्योंकि कल दो दिन से मैंने कपड़े जो है नहीं धोए थे बारिश की वजह से, तो आज मैं आज ये बहुत ज़्यादा इकट्ठे हो गए हैं। तो मैंने इनको पहले मैंने सोचा कपड़े धो दूँगी, फिर उसके बाद जो है ब्लैंकेट वगैरह धोऊँगी। तो चलिए अब कपड़े जो हैं वो तो धुल चुके हैं और यहाँ पे जो है अब मैं कर रही हूँ बालकनी की सफाई। और अभी क्या हुआ था कि जब मैं कपड़े धो रही थी ना तो 10 मिनट तक तो मौसम बहुत अच्छा था, धूप भी बहुत तेज़ की आ रही थी, लेकिन 10 मिनट के बाद ऐसा हुआ कि इतनी तेज़ की बारिश आई, और वो बारिश भी ऐसे नहीं 2-3 मिनट के लिए ही आई होगी, पर बहुत तेज़ की आई थी, बहुत तेज़ की आई थी। और यहाँ पे जो है मुझे बालकनी जो है वो रोज़ ही साफ़ करनी पड़ती है, क्योंकि इस बालकनी में जो है कबूतर बहुत ज़्यादा गंद फैला देते हैं, इसी बालकनी में कबूतर आके बैठे रहते हैं। तो यहाँ पे मुझे ये बालकनी जो है वो रोज़ ही साफ़ करनी पड़ती है। तो अब मैं सुखा रही हूँ कपड़े, और जो थोड़े बहुत कपड़े हैं वो मैं नीचे सुखा रही हूँ, जो हल्के वगैरह कपड़े हैं मैंने सोचा नीचे सुखा दूँगी, क्योंकि छत पे इतनी जगह भी नहीं होती। और आज मैंने ब्लैंकेट्स वगैरह भी धोए थे, तो ऊपर तो वैसे भी जगह कम पड़ जाएगी। तो फिर मैं यहाँ पे जो है छत पे आ चुके हैं और मौसम भी बहुत अच्छा हो रखा है, बारिश जैसा मौसम हो रखा है। और मैंने आज ब्लैंकेट्स वगैरह भी धो दिए हैं, देखो मौसम क्या करता है। और हवा जो है बहुत तेज़ चल रखी है। चलो कोई नहीं, अगर बारिश आ भी गई तो क्या होगा कि मैं इनको नीचे ले जाऊंगी, और जब तक ये हवा से थोड़ा बहुत जो है कपड़े थोड़े बहुत जो है सूख भी जाएंगे और पानी जो है इनका निखर भी जाएगा थोड़ी देर तक। अभी तो वैसे लग भी नहीं रहा आने वाली है। तो यहाँ पे जो है मैं नहा के आ चुकी हूँ और मैं आज ब्रेकफास्ट में बना रही हूँ पोहा। और मेरे पास ना पोहा में मैंने बस ऑनियन ही डाला है और मैंने पोहा जो भिगा भी दिया था और मेरे पास और कुछ इसमें जो है जैसे मूंगफली वगैरह वो नहीं थे तो मैंने ऑनियन ही डाल के बना दिया है और साथ में बनाऊंगी सिंपल पराठे। तो फ्रेंड्स अब मैं इस वीडियो को यहीं एंड करती हूँ। आपको ये हमारा मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा देना ताकि आपके पास अगली वीडियो की नोटिफिकेशन पहुँच जाए। Okay bye friends, take care, मिलते हैं आपको नेक्स्ट vlog में।